Let's go everyone. Okay, so दोस्तों बातचीत स्टार्ट करते हैं अपने लोग, राइट? अपने लोग आज जो डिस्कस करने लग रहे हैं शुरुआत में, because it will help me explain further, वो है golden rules of accounting. Golden rules of accounting. Accounting का गोल्डन रूल, मॉडर्न रूल सब होता है, बट हम लोग अभी जो डिस्कस कर रहे हैं ना everyone, that is giving you golden rules of accounting everyone, ठीक है ना? Golden rules of accounting everyone, right? Sir golden rule का डायरेक्टली अगर आप यूज मेरे से पूछो तो ये पूरा का पूरा बेसिस ऑफ Accounts है। अगर किसी को Accounts आता है या नहीं आता है पता करना है तो उससे पूछ लो उसको गोल्डन रूल या मॉडर्न रूल आता है कि नहीं आता है। मॉडर्न रूल या डायमंड रूल जिसको मैं बोलता हूं, इसके ऊपर अपने पहले बात की है, बट आज का जो क्लास है वो आपको पहले गोल्डन रूल समझाना है। अगर सिंपल भाषा में, क्योंकि आप जब मैं लिखा बेसिस ऑफ Accounts है तो एज ए स्टूडेंट आपके दिमाग में आया कि क्या बेसिस ऑफ अकाउंट, समझ नहीं आया। सिंपल भाषा में आप लोग के सिलेबस में देखिए, there is something called journal, आपके सिलेबस में there is something called ledger, there is something called trial balance, right? ये सारी चीजें, ये जितने बुक्स ऑफ Accounts बन रहे हैं ना, चाहे जर्नल हो, चाहे लेजर हो, चाहे Trial Balance हो, अगर आपको गोल्डन रूल्स आता है तो पांच मिनट का खेल है इन सबको बनाना। इसलिए गोल्डन रूल्स को पढ़ना, रिवाइज करना, जानना इंपॉर्टेंट है। गोल्डन रूल क्या बोलता है? गोल्डन रूल बेसिकली बोलता है जितने भी Accounts होते हैं ना, उनको गोल्डन रूल तीन कैटेगरीज में एवरीबडी बांटता है। जितने भी Accounts होते हैं ना, गोल्डन रूल उनको बेसिकली तीन कैटेगरीज के अंदर बांटता है, तीन कैटेगरीज के अंदर बांटता है। पहला कैटेगरी है एवरीवन, जिसको हम लोग बोलते हैं रियल अकाउंट। पहली कैटेगरी है जिसको हम लोग फ्रेंड्स बोलते हैं रियल अकाउंट। फ्रेंड्स दूसरी कैटेगरी है जिसको हम लोग बोलते हैं पर्सनल अकाउंट। एंड एवरीवन तीसरी कैटेगरी है जिसको हम लोग बोलते हैं नॉमिनल अकाउंट, ठीक है, नॉमिनल अकाउंट। ये तीन तरीके के Accounts है, ये तीन तरीके के अकाउंट है। ये बोलता क्या है? पहले बात तो ये Accounts किसके लिए एप्लीकेबल है? पहला बात तो ये अकाउंट किसके लिए एप्लीकेबल है? रियल अकाउंट हम कब बनाएगा या किसके लिए बताएगा? पर्सनल अकाउंट हम किसके लिए बताएगा? नॉमिनल अकाउंट हम किसके लिए बताएगा? राइट सर। तो सबसे पहले एप्लीकेबिलिटी चेक होगा अपने लोग का।
फ्रेंड्स ऐसा है एप्लीकेबिलिटी चेक के अंदर कि आपके बिजनेस में, हेलो, आपके बिजनेस में जो भी असेट्स है, ये ये अकाउंट सारे असेट्स के लिए एप्लीकेबल है। कोई भी असेट्स है, सर एग्जांपल दोगे क्या? बिल्कुल दे देते हैं। बिजनेस में जो भी असेट्स है जो लॉन्ग टर्म बेनिफिट देगा या जिससे फ्यूचर कैश इनफ्लोज आएगा उसको असेट बोलते हैं। एग्जाम्पल दो सर, ऐसे कैसे हम लोग को समझ में आए? ओके यार, cash, bank, furniture, furniture, plant and machinery, land and building, और इस तरह के जितने असेट्स आप लोग सोच सकते हैं ना, ये यहां पर आप लोग लगाते चलिए एवरीवन, ये यहां पर आप लोग लगाते चलिए एवरीबॉडी, राइट। जितने असेट्स आप लोग जानते हैं ना वो यहां पर लगाते चलिए। ये लग गए असेट्स के ऊपर। इससे याद रखिएगा Trial Balance का बातचीत पर भी हम लोग स्ट्रेट अवे जंप कर पाएंगे एवरीवन। एप्लीकेबिलिटी हो गया रियल अकाउंट का असेट्स पर, सिर्फ मेन बात है। असेट्स का लिस्ट जारी रहेगा, ये कुछ है। पर्सनल अकाउंट यार किसके ऊपर एप्लीकेबल है सर? ये कोई भी पर्सन हो गया, आर्टिफिशियल पर्सन हो गया, इंडिविजुअल हो गया, डेटर हो गया, क्रेडिटर हो गया, उन लोग के ऊपर एप्लीकेबल है, उन लोग के ऊपर एवरीवन एप्लीकेबल है, है ना। पर्सन्स कॉमा इंडिविजुअल्स, इनके ऊपर है। सर जैसे आप एग्जांपल देंगे तो हम लोग को समझ में आएगा। हाँ जी बिल्कुल आएगा। अच्छा, रियल में इंडिविजुअल्स हो या इंडिविजुअल्स को रिप्रेजेंट करने वाले लोग हो, दोनों चलेगा। सर बात नहीं समझ में आया। जैसे आप लोग देखते हो ना, Ram account, Shyam account, basically debtors and creditors. Debtors वो लोग होते हैं जिनसे हमारे बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन को पैसा मिलेगा, आएगा हमारे पास पैसा। और क्रेडिटर्स वो लोग हैं जिन्हें हम लोग पैसा देंगे। डेटर्स वो लोग हैं जिनसे हमें पैसे मिलेंगे, क्रेडिटर्स वो लोग हैं जिनको हम लोग पैसे देंगे। ठीक है, राइट सर, बात तो सही है। इसी तरह से मान लीजिए आपका कुछ आउटस्टैंडिंग है, कोई आउटस्टैंडिंग ड्यू है, कोई आउटस्टैंडिंग ड्यू है एवरीबॉडी, आउटस्टैंडिंग ड्यूज है, या कोई प्रीपेड ड्यूज है आपका, प्रीपेड एक्सपेंसेस है। मैं बोला आउटस्टैंडिंग हो चाहे प्रीपेड हो, दोनों के दोनों आपके पर्सनल अकाउंट की कैटेगरी के अंदर क्लासिफाई होंगे। दोनों के दोनों आपके पर्सनल अकाउंट की कैटेगरी के अंदर एवरीवन क्लासिफाई होंगे। एंड फाइनली आपका आता है nominal account. Nominal account friends जो एप्लीकेबल होता है वो स्ट्रेट अवे एप्लीकेबल होता है इनकम्स और एक्सपेंसेस के ऊपर, इनकम और एक्सपेंसेस के ऊपर। मैं पूरी बात जो अभी हम लोग क्लास में किए हैं वो एक बार फिर से आप लोगों के लिए सम अप कर दूंगा। एवरीबॉडी बस pay attention to what I am saying carefully, right. शुरू से शुरू करते हैं बातचीत को। देखिए एवरीबॉडी, आज जो मैं आपको पढ़ाने लग रहा हूं वो बेसिकली इंटेंशन रखता है कि आपको मैं जर्नल और Trial Balance समझाऊं या रिवाइज करवाऊं। अब जर्नल लेजर Trial Balance को समझने के लिए हमने आज दोबारा क्लास में पकड़ा golden rules of accounting. Golden rules of accounting में मैंने स्टूडेंट्स को बताया कि सर तीन तरीके का Accounts होता है Golden Rules of Accounting में। सर तीन तरीके का Accounts होता है Golden Rules of Accounting में। सर तीन तरीके का Accounts होता है Golden Rules of Accounting में। Number one real account, number two personal account, number three nominal account. एक बार फिर रिपीट करता हूं, real account, personal account, nominal account. बात गोल्डन रूल की हो रही है जिसमें मैंने बताया कि रियल अकाउंट आपके ऑर्गेनाइजेशन में प्रेजेंट असेट्स के ऊपर लगता है। रियल अकाउंट का रूल आपके ऑर्गेनाइजेशन में प्रेजेंट असेट्स के ऊपर लगता है। पर्सनल अकाउंट का रूल आपके ऑर्गेनाइजेशन में पर्सन्स है, इंडिविजुअल्स है या रिप्रेजेंटेटिव पर्सन्स है, उन पर लगता है, ऑर्गेनाइजेशंस है उन पर लगता है। जैसे श्याम अकाउंट हो गया, डेटर्स एंड क्रेडिटर्स अकाउंट हो गया, आउटस्टैंडिंग कोई चीज आपने आपका आउटस्टैंडिंग है, ड्यू है, वो भी पर्सनल अकाउंट का रूल फॉलो करेगा। और कोई चीज आपका प्रीपेड है वो भी आपका पर्सनल अकाउंट का रूल फॉलो करेगा। वो सब एक्सपेंसेस है। मैं बोला आउटस्टैंडिंग ड्यूज या प्रीपेड एक्सपेंसेस, आउटस्टैंडिंग और प्रीपेड, आउटस्टैंडिंग और प्रीपेड सर यहां आता है। हमारे स्टूडेंट्स पूछ रहे हैं कि सर बैड डेट्स बताइए, सैलरीज वेजेस बताइए, रेंट बताइए। मैं बोला एक्सपेंस और आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस अलग होता है। कुछ अगर आउटस्टैंडिंग है सर, अगर कुछ आउटस्टैंडिंग है सर, या सर अगर कुछ एडवांस है, हेलो सर अगर कुछ आउटस्टैंडिंग है या सर एडवांस है, है ना, अगर कुछ आउटस्टैंडिंग है या कुछ एडवांस है तो सर वो पर्सनल अकाउंट का मसला बनेगा। अगर वो आउटस्टैंडिंग एडवांस नहीं है, टाइमली है, तब वो मियरली इनकम और एक्सपेंस है, तब वो इस कैटेगरी के अंदर फॉल करेगा। जैसे लिख लीजिए आप लोग, bad debts, our friend Samriddh was asking. Bad debts का मतलब होता है दोस्तों वो पैसा जो मेरे को मिलना चाहिए था क्योंकि मैंने कोई माल बेचा था बट मेरे को बदले में पैसा मिला नहीं, सामने वाला पार्टी देने का केपेबल नहीं है, देने के केपेबल नहीं है पैसा, मना कर दिया, बैड डेट हो गया। आपने किसी तरीके का डिस्काउंट दिया, आपने किसी चीज तरीके का परचेजेस किया, ए, एक सेकेंड, आपने किसी तरीके का सेल्स किया, हाँ सर, अच्छा ये क्वेश्चन आया, इस बात का मैं जवाब दूंगा, पहले आप लोग ये नोट कर लें सबको ही, ये गोल्डन रूल है, ये गोल्डन रूल है, फिर मैं बात करूंगा, फिर मैं बात करूंगा एवरीवन। हाँ जी सर, सर डिस्काउंट के नीचे purchases and then sir sales है, सर डिस्काउंट के नीचे sir purchases and then sales है।
Right sir. Rent commission, rent commission sir आप लोगों का सब कुछ जो है ना यहां पर निकल कर आ गया। प्रीपेड एक्सपेंसेस का मतलब है, मान लीजिए कि मैं आने वाले, अ, छह महीने का रेंट आज ही पे कर दिया, इसे प्रीपेड रेंट कहते हैं। हाँ, मुझे आरुष का क्वेश्चन याद है, मैं उसे भी आंसर करूंगा। अ- अभी सुनिए आप लोग बात को, अभी आप लोग बात को सुनिए एवरीवन। एक क्वेश्चन निकल कर आया कि सर अगर कोई एक्सपेंस हमने अभी तक दिया ही नहीं है, ठीक है, तो फिर उसको रिकॉर्ड करके क्या लॉजिक है? सर बात समझिए, हम लोग Accounts में फॉलो करते हैं, मैंने पढ़ाया था आप लोग को अक्रूअल कॉन्सेप्ट ऑफ Accounting. कौन सा concept? Accrual concept. Accounting principles में अपने ये पढ़े हैं। अक्रूअल कॉन्सेप्ट ऑफ Accounting क्या बोलता है कि एक खर्चा आपने पे किया या नहीं किया ये डिसाइड नहीं करता है कि वो खर्चा है, इस साल आपका पे करना बनता था तो वो इस साल का खर्चा है और वो इस साल की बुक्स ऑफ Accounts में दिखाया जाएगा। That is accrual concept of accounting. ये हम लोग अकाउंटिंग बुक्स एंड प्रिंसिपल्स में पढ़े हैं, प्रिंसिपल्स ऑफ Accounting के अंदर। The answer is accrual concept of accounting. Accrual concept, अगर आप लोग को किसी को भी चाहिए प्रिंसिपल्स रिवाइज करें, बिल्कुल मैं रिवाइज करवाऊंगा, बट याद रखिएगा अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स के बिना ये नहीं हो सकता। क्लियर है ना? खैर जो भी है, इसलिए रिकॉर्ड करना जरूरी है। नॉमिनल हो गया इनकम और एक्सपेंसेस। अब मैं बिल्कुल करवाऊंगा, पहले अपने लोग ये डिस्कस करेंगे ना, आज का एजेंडा कुछ और तय है ना। एक्चुअली मेरा आज का गोल Trial Balance बनवाना सिखाना है, उस चीज के लिए मैं गोल्डन रूल का बैकग्राउंड सेट किया हूं पहले, ठीक है ना। समझिए बात को, जैसे किसी फ्रेंड का अगर मिस हुआ है तो they can take it up, है ना। अभी यहां पर सुनिए, अब रूल बोलता क्या है सर? आप रूल तो सिखाए नहीं, what does the rule say? Sir rule अपने को क्लास में समझना और लर्न भी करना है। Number one, real account. Friends, real account, real account, real account, real account, real account, real account, everybody, real account, everybody, real account everyone बोलता है debit what comes in, credit what goes out. Please सबको लिख लेंगे एंड साथ साथ लर्न भी कर लेंगे। Debit what comes in, credit what goes out, debit what comes in, credit what goes out, credit what goes out, debit what comes in, credit what goes out.
Debit what comes in, credit what goes out. Everyone, next is personal account. Friends, personal account का रूल है, प्लीज एवरीबॉडी सुन लीजिए, यहाँ पर रूल है पहले रियल अकाउंट का, debit what comes in, credit what goes out. Come on, debit what comes in, credit what goes out. Once more, debit what comes in, credit what goes out. Once more, debit what comes in, credit what goes out. Friends, next up personal account. It says debit the receiver, credit the giver. Debit the receiver, credit the giver. Debit the receiver. मैं इलेबोरेट करूंगा, एक्सप्लेन करूंगा, don't worry. Credit the giver. नहीं, ऐसे मत लिखिए, debit the receiver, credit the giver लिख लीजिए आप लोग, ठीक है ना। Debit the receiver, credit the giver. Debit the receiver, credit the giver. अगर आपको कुछ रिसीव करना है, अगर आपको कुछ रिसीव करना है तो आप सामने वाले का अकाउंट को डेबिट करिए। अगर आपको कुछ पे करना है तो सामने वाले अकाउंट को आप क्रेडिट कीजिए। अगर आपको सामने वाले से रिसीव करना है, सामने वाले अकाउंट को आप डेबिट कीजिए। अगर आपको पे करना है, सामने वाले अकाउंट को आप क्रेडिट कीजिए। रिसीव करेंगे डेबिट, पे करेंगे क्रेडिट। रिसीव करेंगे डेबिट, पे करेंगे क्रेडिट। रिसीव करेंगे डेबिट, पे करेंगे क्रेडिट। सर सही बात है। नेक्स्ट आप लोगों का है, नेक्स्ट आप लोगों का है nominal account. Debit all expenses and losses. Debit all expenses and losses लिखेंगे सब। Debit all expenses and losses, debit all expenses and losses, credit all incomes and gains, credit all incomes and gains. Debit all expenses and losses, credit all income and gain. Debit all expenses and losses, credit all income and gain. Debit all expenses and losses, credit all incomes and gains. Debit all expenses and losses, credit all income and gain. Debit all expenses and losses, credit all incomes and gains. Sir but अब आप बोल क्या रहे हैं, थोड़ा समझाओ ना प्लीज। मैं आपको एक समझाता हूं बात एक एक करके, सबको एक का ध्यान मेरे को चाहिए। Everybody better pay attention, right? Please pay attention, right? Okay, एक एक करके बात करते हैं। मैंने एक मशीनरी अपने ऑर्गेनाइजेशन के लिए परचेज किया। हेलो एवरीवन, मशीनरी एक रियल अकाउंट है क्योंकि असेट है। कैश भी एक रियल अकाउंट है फ्रेंड्स क्योंकि वो एक असेट है। रूल क्या बोलता है? जो असेट आया उसको डेबिट, जो असेट गया उसको क्रेडिट। मशीन डेबिट हो जाएगा और कैश क्रेडिट हो जाएगा।
जर्नल वही बनेगा जो मैंने पहले लॉजिक दिखाया था मॉडर्न रूल का या डायमंड रूल का, बट बात सेम आ रहा है। Debit what comes in, credit what goes out. Debit what comes in, credit what goes out. Once more, debit what comes in, credit what goes out. Is that clear sir? अब मैं आपको इसका एग्जांपल देता हूं ना, पर्सन्स और इंडिविजुअल्स का। थोड़ा ध्यान देंगे सब कोई, थोड़ा सा ध्यान देंगे सब कोई। मैंने एवरीवन, मैंने मेरा कुछ जो है पर्टिकुलर सेल किया क्रेडिट पर, सेल किया क्रेडिट पर, सेल किया क्रेडिट पर। मान लीजिए एक्सवाईजेड लिमिटेड को, तो एक्सवाईजेड लिमिटेड मेरा क्या हो गया? डेटर। क्या हो गया? डेटर। अब मैं अपने हिसाब से बात कर रहा हूं, एक्सवाईजेड के हिसाब से नहीं। अब मैं एक्सवाई अपने हिसाब से बात कर रहा हूं कि मैं एक्सवाईजेड से रिसीव करूंगा यस और नो, मैं एक्सवाईजेड से रिसीव करूंगा यस और नो, मैं एक्सवाईजेड से रिसीव करूंगा यस और नो। यही तो रूल है कि रिसीवर डेबिट करेगा, तो हम लोग एक्सवाईजेड को डेबिट करेंगे, तो हम लोग एक्सवाईजेड को डेबिट करेंगे, तो हम लोग एक्सवाईजेड को डेबिट करेंगे। और अब सेल्स मेरा इनकम है, सेल्स मेरा इनकम है, और इनकम का रूल क्या है? Debit all expenses and losses, credit all income and gain. तो सेल्स क्रेडिट हो जाएगा। कोई चीज एक्सपेंस है तो डेबिट होगा, इनकम है तो क्रेडिट होगा। एक्सपेंस है तो डेबिट होगा, इनकम है तो क्रेडिट होगा। एंड ये तीनों को बना के जोड़ के बनता है गोल्डन रूल। ना इससे ज्यादा कुछ ना इससे कम कुछ। ये गोल्डन रूल आपको जर्नल में हेल्प करता है सर, ये आपका Trial Balance में भी हेल्प करता है सर। सेकंड वाला है debit the receiver, credit the giver. अगर मैं रिसीवर हूं तो मैं सामने वाले को डेबिट करूंगा, डेबिट करूंगा, और अगर मैं गिवर हूं तो मैं सामने वाले को क्रेडिट करूंगा। दूसरा एग्जांपल है, मैंने परचेज किया एबीसीडी लिमिटेड से certain, certain, uh, raw materials, certain raw materials, तो मेरा एंट्री क्या हो गया? Purchase purchase account debit, purchase account debit. लेकिन गिवर तो कौन है? मैं। गिवर कौन है? मैं। लेकिन क्या मैं पेमेंट कर रहा हूं? नहीं, तो मैं क्रेडिट कर दूंगा एबीसीडी लिमिटेड को। क्रेडिट द गिवर का मतलब है कि जो गिवर होगा वो अपने बुक्स में क्रेडिट करेगा, और जो रिसीवर होगा वो अपने बुक्स में सामने वाले को डेबिट करेगा। सीधी बात, नो बकवास। टू कंक्लूड, रियल अकाउंट लगता है असेट्स पर, रियल अकाउंट लगता है असेट्स पर, पर्सनल अकाउंट लगता है आपका पर्सनल पर्सन्स और इंडिविजुअल्स या ऑर्गेनाइजेशंस पर, और नॉमिनल अकाउंट लगता है इनकम्स एंड एक्सपेंसेस पर। रियल अकाउंट का रूल है debit what comes in, credit what goes out, debit what comes in, credit what goes out, debit what comes in, credit what goes out. Personal account का रूल है debit the receiver, credit the giver, debit the receiver, credit the giver. और नॉमिनल अकाउंट का रूल है Correct, debit all expenses and losses, credit all incomes and gains. Thank you. अब मैं आप लोगों से एक्चुअली बात करना चाह रहा हूं Trial Balance से रिलेटेड। Trial Balance से रिलेटेड में Trial Balance का लास्ट डे मैं फॉर्मूला या फॉर्मेट ठीक से नहीं बनवाया था। आज मैं एक बार फॉर्मेट पहले बता देता हूं आपको। बनवाया था बिल्कुल, कोई दिक्कत नहीं, एक बार फिर देख लीजिए। पहले आपको लिखना है Trial Balance, फिर Trial Balance ना एक पर्टिकुलर डे पे बनता है। तो अच्छा, Trial Balance का क्या यूज है एक्चुअली समझिए। आप लोग Trial Balance इसलिए बना रहे हो क्योंकि आपका जो आइडिया है वो है अभी आप लोग बैलेंस शीट और ये सब बनाने वाले हो, और बैलेंस शीट क्या होता है ना, बहुत इंपॉर्टेंट होता है, गलत नहीं बन सकता। तो Trial Balance ना आपने Accounts ठीक से बनाया, इसका अरिथमेटिकल एक्यूरेसी चेक करता है। अगर Trial Balance में कुछ एरर आया ना तो टोटल ऑफ डेबिट और टोटल ऑफ क्रेडिट इक्वल नहीं होगा, और अगर टोटल ऑफ डेबिट और टोटल ऑफ क्रेडिट इक्वल नहीं हुआ मतलब आपने डबल एंट्री कॉन्सेप्ट को फॉलो नहीं किया है, आपने अकाउंटिंग या जर्नल एंट्रीज गलत पास की है। वो सस्पेंस है, बट वो suspense account is not the answer ना। Suspense account is an indicator of a mistake. अब मान लो सम, समृद्ध बोल रहा है कि डेबिट डेटर और क्रेडिटर, डेबिट और क्रेडिट को Trial Balance में इक्वल कर देते हैं सस्पेंस डाल के, बट वो तब सस्पेंस यूज करते हैं जब मैंने चेक कर लिया और मेरे को कोई गलती नहीं मिला। तो मैं आने वाले सालों के लिए सस्पेंस अकाउंट बना के छोड़ देता हूं कि क्या पता दो तीन साल बाद याद आए या पता लग जाए कि क्या चीज का मिसिंग फिगर था, वो हम लोग उसको चेंज कर देंगे, याद दिला दे, बस सीधी बात, नो बकवास। अभी आप लोग को Trial Balance समझना है। पहले मैं आप लोगों को बता दे रहा हूं, Trial Balance का अगर एग्जाम में मैडम पूछ ले कि क्या यूजेस है तो याद रखिएगा, मैं दो तीन एडवांटेजेस ही बताऊंगा, इस पर ज्यादा थ्योरी बन, बनता नहीं है और ना आने का जरूरत है। पहला है to ascertain, to ascertain arithmetical accuracy of accounts, accuracy of accounts, that is total of debit should be equal to total of credit. Total of debit should be equal to total of credit. Follow करते रहिए, जो बात कर रहे हैं सब समझ आएगा। Right sir.
आगे बात करिए सर अब आप। दूसरी बात, total of debit should be equal to total of credit, पहली बात। और दूसरा बात यार याद कीजिए, Trial Balance किसके बाद बनता है? लेजर के बाद बनता है। Trial Balance किसके बाद बनता है? तो एक तरह से लेजर का समरी पूरा मिल जाता है हम लोगों को कि आखिरकार बैलेंस बचा कितना, आखिरकार बैलेंस बनता कितना। Exactly to help in to present a summary of ledger, to present a summary of ledger as all the closing balances of ledger are posted here, as all the closing balances of ledger are posted here. ये दो मेजर बातें हैं जो आप लोगों को पता होनी चाहिए। अब सर फॉर्मेट का बात करें आप Trial Balance का, फॉर्मेट का बात करें Trial Balance का। फ्रेंड्स Trial Balance का फॉर्मेट का मैं बात करता हूं, इधर पे ध्यान दीजिए, इधर पे ध्यान दीजिए। पहले आप लोग लिखेंगे Trial Balance फॉर्मेट के लिए, और फिर जिस दिन का बना रहे हैं ना, Trial Balance हमेशा एक पर्टिकुलर डेट पे बनता है, पूरे ईयर के लिए नहीं बनता है, पूरे ईयर के लिए नहीं बनता है। जब मैं ट्रेडिंग पीएल बनाना सिखाऊंगा आपको क्लास 10 में, तो आप देखोगे trading and PL for the year लिखा रहेगा। Trial Balance में एज ऑन लिखा रहता है, क्योंकि Trial Balance एक पर्टिकुलर डेट पर बनता है। ट्रेडिंग और पीएल पूरे साल के लिए बनता है। हाँ, एक दिन एग्जैक्टली जब सारा लेजर बन जाता है, और वो generally end of the month या एंड ऑफ द ईयर बनता है। जनरली हमारे सिलेबस में हम लोग एंड ऑफ द ईयर रखेंगे, है ना, 31 मार्च 2023 जनरली। ऐसा नहीं है कि इसमें रट लेने वाली बात है सर। हाँ बिल्कुल जी, ओके फैंटास्टिक। इधर देखिए आप लोग फ्रेंड्स, यहां पे ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले आपको लिखना है नेम ऑफ अकाउंट, उसका डेबिट बैलेंस और उसका क्रेडिट बैलेंस, बस। नेम ऑफ अकाउंट, उसका डेबिट बैलेंस और उसका क्रेडिट बैलेंस। मैं आप लोगों को एक सीधी सी टेक्निक बताता हूं, वो टेक्निक फॉलो करोगे तो जीत जाओगे। Coming back to this idea only, अगर एक असेट का बैलेंस है पॉजिटिव आपके पास ना, तो असेट्स को आप लोग जो है डेबिट साइड में लिखेंगे। इधर पे डेबिट साइड में, है ना, debit what comes in, asset है तो डेबिट रहेगा। Debit all expenses and losses, याद है कि नहीं याद है? नॉमिनल अकाउंट का रूल क्या था? Nominal account, debit all expenses and losses, debit all expenses and losses, तो एक्सपेंसेस को भी डेबिट साइड में।
और एलआईसी को क्रेडिट में, एलआईसी को क्रेडिट में, एलआईसी लायबिलिटी इनकम कैपिटल, ये तीनों को क्रेडिट साइड में। और फाइनली मैं आप लोगों को बता देता हूं कि एक चीज और होता है, ड्राइंग्स होता है। मान लीजिए ड्राइंग्स होता है फ्रेंड्स, ड्राइंग्स डेबिट में आता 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 है। Sorry, name of the account लिखो, पर्टिकुलर लिखो, उसमें कोई ऐसा विशेष बात नहीं है, नेम ऑफ द अकाउंट लिख लो। बिल्कुल, क्योंकि कैश एक असेट है, कैश एक असेट है ना सर, कैश एक असेट है सर, ठीक है फ्रेंड्स। फिर क्या करना होता है, आप लोगों को डेबिट साइड को ऐड कर लेना है, क्रेडिट साइड को ऐड कर लेना है, और जो दोनों का टोटल आएगा ना वो इधर पे लिख देना है, और भगवान से फिर प्रार्थना करना है कि ये इक्वल आ जाए। अगर इक्वल नहीं आया मतलब आपसे कोई गलती हुई है, और याद रखिएगा वो अपने लोग गलती अफोर्ड नहीं कर सकते। समझ आ गया? बाकी चलिए अब हम आपको एक क्वेश्चन करवाता है तभी समझ में आएगा, है ना। Draw a trial balance from the following information. बोलिए सर अब आप। From the following information, following the, from the following information, prepare a trial balance. Prepare a trial balance as at 31st March 2023. आइए खाली इंफॉर्मेशन जो दे रहा हूं वो लिखते चलिए, है ना। लिख लीजिए debtors 50,000, creditors 59,600, opening stock 25,000, opening stock 25,000। पहले लिखते चलिए फिर बताएंगे ना, अभी क्वेश्चन लिखिए ना। नहीं, पहले आप लोग लिखिए उसके बाद मैं बात करता हूं ना, एक एक चीज बताऊंगा। कैपिटल आ गया आपका क्रेडिट में, फर्नीचर डेबिट 40,200, Buildings debit 60,800, motor lorry debit 20,500, हाँ motor lorry 20,500, sales 1,20,000, purchases 80,000, sales return 2,000, discount 1500, stationery 2400, purchase return 2500, purchase return 2500, typewriter 8200, miscellaneous expenses 1500, drawings 5000, bad debts 500, bad debts 500, bad debts 500, charity 500, postages 200, ये लिख लीजिए पहले का कुछ मिसिंग है तो। बैड डेट्स 500 है, चैरिटी, चैरिटी 500, हाँ, postages 200, salaries 5000, rent 5000, cash 28,500, bank 22,500, Rent bracket CR 1500, discount DR 500, debtor CR 10,500, creditors 20,600, creditors bracket में DR 20,600, loans CR 57,500, bracket में सीआर है, हाँ 57,500, yes. Interest on loan 7,500, interest on loan 7,500, conveyance 300, commission 2,000, furniture CR 10,000, furniture loans के बाद है interest on loan 7,500, conveyance 300, commission DR 2,000, furniture CR 10,000, bank CR 5,600, cash CR 20,000। पहले इतना लिख लीजिए आप लोग, फिर सॉल्व करेंगे हम लोग। बता रहे हैं, वेट कीजिए, हड़बड़ी नहीं, एकदम हड़बड़ी नहीं। पहले क्वेश्चन लिख लिया, मेरा क्वेश्चन है, कॉपी लिख लिया, क्वेश्चन कॉपी कर लिया, बस उतना ही क्वेश्चन है। हाँ कॉपी कर लीजिए, नहीं किया तो मैं एक एक आइटम को एनालाइज करवाऊंगा। कन्वेयंस, ट्रैवलिंग का खर्चा बेसिकली, कन्वेयंस है, फिर कमीशन है, कमीशन के ब्रैकेट में डीआर है, फर्नीचर के ब्रैकेट में सीआर है, और बैंक के ब्रैकेट में सीआर है, और कैश के ब्रैकेट में सीआर है।
Is that done everyone? अब जो मैं बोल रहा हूं उसको एक एक करके कायदे से रिलीजियसली सुन लीजिए। कॉपी हो गया होगा क्वेश्चन अभी तक, सुन लीजिए बात को। एक चीज जो मैं आपको बता रहा हूं ये है, बिना अपने लोग को क्वेश्चन को क्वेश्चन किए कर देना है जो, वो सुन लो। हाँ, फिर आपके मन से निकलेगा क्यों, फिर मैं क्यों का जवाब दूंगा। पहले सुन लो क्या करना है, क्योंकि नंबर क्या का है क्यों का नहीं है, बट हम एक्सप्लेन क्यों करेगा, सुन लो। अगर कोई भी अकाउंट के बगल में ब्रैकेट में डीआर लिखा है तो भले तुम्हारा मानना हो कि उसको डेबिट साइड में आना चाहिए या क्रेडिट साइड में, तुम्हारा पर्सनली कुछ भी मानना हो, तुम बिना सोचे समझे डीआर लिखा है, इसका मतलब उसको किस साइड में डालेगा, डेबिट साइड में, जबरदस्ती डालेगा। लॉजिक नहीं मान रहा होगा तो भी डालेगा। हाँ, अभी क्वेश्चन आएगा क्यों, मत पूछना, हम आंसर दे देगा, मत पूछना बस तुम। वैसे ही किसी अकाउंट के बगल में ब्रैकेट में सीआर लिखा है तो उसके बारे में मत सोचो, क्या लिखना है, सीधा क्रेडिट साइड में करना है। हाँ सर सवाल है ऐसा क्यों बोल रहे हैं, I will come to that. अब हम लोग एक एक आइटम को एनालाइज करेगा एंड फिर डिस्कस करेगा, ठीक है। पहले हम लोग बनाएंगे सोल्यूशन, जिसको बोल रहे हैं अपने लोग, और यहां पर हम लोग लिखेंगे trial balance. Everybody trial, trial balance. हाँ सर, क्या? As on thirty first March two thousand twenty three, as on thirty first March two thousand twenty three. Friends ये लिख लिया आप लोगों ने। ऑनलाइन वाले फ्रेंड्स सबका कॉपीड है यहां तक, क्वेश्चन कॉपीड है ऑनलाइन वाले फ्रेंड्स, यस और नो? सारे ऑनलाइन फ्रेंड्स से रिस्पॉन्स चाहिए। रिद्धिमा आपका वेट कर रहे हैं हम लोग, ओके गॉट। चलो अभी बात करते हैं हम लोग, चलो अभी हम लोग बात करते हैं आगे। इधर ध्यान दीजिए सब कोई, इधर ध्यान दीजिए सब कोई। याद रखिएगा everybody, every friend, trial balance में लेजर फोलियो आता है, क्योंकि Trial Balance किसके बाद बनता है? लेजर के बाद। किसके बाद? लेजर के बाद। तो यहां पर आ गया name of account, name of account आ गया everybody, pay attention guys, come on, name of account आ गया एवरीबॉडी। <clears throat> फिर उसके बाद आता है आपका एक छोटा सा कॉलम जिसमें आप लिखेंगे लेजर फोलियो, लेजर फोलियो। ये छोटा ही लिखा करिए क्योंकि अभी इस लेवल पर आपके कोई काम आने वाला नहीं है ये। फिर यहां आपका आएगा डेबिट अमाउंट रुपी में, और फिर फ्रेंड्स आपका आएगा credit amount in rupee, credit amount in rupee. Right sir, right sir, right sir.
सही है सर, सही है सर। शैल वी प्रोसीड यार? And everybody will pay attention. Are we ready यार? कम ऑन गाइस। ये देखिए इधर पे देखिए, इधर ध्यान दीजिए, सबको एक अटेंशन चाहिए मुझे। हाँ, अब देखिए डेटर्स और बगल में कुछ नहीं दिया हुआ है, क्रेडिटर्स बगल में कुछ नहीं दिया हुआ है। मतलब कॉमन सेंस है कि देखो क्या था, हम लोग रिसीवर है, मेरे सामने वाला कौन है? डेटर, तो रिसीवर कौन है? मैं। और रिसीवर क्या करता है? Debit. Debit the receiver, credit the giver. मैं कौन हूं? रिसीवर। मैं कौन हूं? रिसीवर। तो रिसीवर अपने बुक्स ऑफ Accounts में सामने वाले को क्या करेगा? डेबिट करेगा। तो डेटर्स का डेबिट बैलेंस होता है। सिंपल लॉजिक नहीं याद होता है, दिमाग कमजोर है, D for debtor, D for debit, C for creditor, C for credit. Debtor को डेबिट साइड में लिख देंगे। डेटर्स वो लोग होते हैं, मैं आई माइंड यू, जिससे हमें पैसा मिलेगा, वी आर द रिसीवर। जी, एक तरीके से बोल सकते हैं, सही है। डेटर्स हमारा करंट असेट्स है, और करंट असेट अगर ऑर्गेनाइजेशन में आता है तो क्या होता है? डेबिट होता है। तो ये एक तरीका याद रखने का। एवरीवन ठीक है, लिख लिया क्या? Atharv, what is the issue? लिख लिया क्या? और अथर्व क्रेडिटर्स क्या होगा सर? क्रेडिट होगा, यानी कितना है सर? 59,600। अब सुन लीजिए सब कोई, गौर फरमाइए और सुन लीजिए सब कोई। ये तो सबने कर दिया, लेकिन अब आपको एक इंटरेस्टिंग चीज दिखने को मिलेगा। क्या सर? नीचे देखिए आप लोग, यहां पे एक जगह साइड में आपको दिखेगा डेटर और क्रेडिटर का, डेटर का क्रेडिट बैलेंस और क्रेडिटर का डेबिट बैलेंस। ये बड़ा अजीब सा नहीं हो गया? अभी तो किया और दो दो बार क्या कर रहा है? जवाब सुन लो, इसके बाद इस, इस क्लास के बाद मैं कभी नहीं बताऊंगा, सुन लो। हुआ क्या होगा ये असल में, हुआ क्या होगा, मैं इधर ये जगह यूज करता हूं। असल में बना होगा लेजर अकाउंट। क्या बना होगा? लेजर अकाउंट, ठीक है ना। मान लीजिए ये एक बार के लिए ये डेटर्स का लेजर है, ठीक है, ये डेटर्स का लेजर है, ठीक है। हुआ ये होगा, मैं मानता हूं डेटर्स का टोटल जो डेबिट का आया होगा ना, वो आया होगा पचास हजार का। कितने का? पचास हजार का। और क्रेडिट लिखा है ना, देख लीजिए ब्रैकेट में सीआर लिखा है, तो टोटल में आया होगा दस हजार पांच सौ। अब ये तो हम और आप जानते हैं कि जब भी ऐसा होता है तो हम लोग जो है ग्रेटर टोटल दोनों तरफ लिख के जो है बैलेंसेस को कैरी फॉरवर्ड करते हैं कि कमी है मान लीजिए थर्टी नाइन फाइव हंड्रेड की, तो हम लोग कैरी डाउन करते हैं और फिर नेक्स्ट ईयर थर्टी नाइन फाइव hundred लिखते हैं। हाँ या ना बोलिए?
तो करेक्टली, करेक्टली बात करूं तो मेरा डेबिट साइड में आना कितना चाहिए था, 39,500। पर इन्होंने क्या बोला, जब इन्होंने हमें डेटर्स दो बार दिया ना, एक बार 50,000 और एक बार सीआर करके 10,500, इनडायरेक्टली ये लोग बोल रहे हैं हमें कि हम लोग ना ये कैरी फॉरवर्ड या बैलेंसिंग फिगर वाला काम हम लोग नहीं किया, हम लोगों ने बस टोटल कर कर छोड़ दिया, हम लोगों ने बस टोटल करके छोड़ दिया, बाकी का काम तुम करो। अब हमारे पास दो रास्ते हैं, या तो हम लोग बैलेंस करके 39,500 ढूंढे और 39,500 लिखे, वो एक सही रास्ता है, बट वैसा Trial Balance में मैं करना आपको एडवाइस नहीं दूंगा। आपको क्या करना है उस सिनेरियो में, क्या करना है, जो डेटर है, जो डेबिट साइड का वैल्यू है वो लिख दो, और जो क्रेडिट साइड का वैल्यू है वो क्रेडिट में लिख दो, ऑटोमेटिकली ही बात सेम होगा, ऑटोमेटिकली बात सेम होगा। क्या कर रहे थे तब जब मैं बता रहा था, अब सुन, हाँ तो टेंशन ले आओ ना भाई, क्लास में आलिया भट्ट के बारे में सोचोगे तो अटेंशन खोएगा ही ना। अभी इधर ध्यान दो बात को। नॉर्मली हम लोग लेजर बनाते समय क्या करते हैं, बार बार आरुष क्लास में वंस मोर बोलता है, नेक्स्ट टाइम फीस का टाइम आने दो हम भी वंस मोर बोलेगा। अभी इधर ध्यान दो, कोई बात नहीं, नहीं नहीं नेक्स्ट टाइम फीस का टाइम आने दो हम भी वंस मोर बोलेगा, खैर कोई दिक्कत नहीं है, मजाक कर रहे हैं। अभी इधर ध्यान दीजिएगा, क्या है ना कि ये क्लास हम ऑनलाइन में यूट्यूब पे डालेगा, लोग बोलेंगे कि देखिए कैसा टीचर है, बच्चा लोग को हरेस कर रहा है। खैर कोई दिक्कत नहीं, इधर ध्यान दीजिए। रियल लाइफ में देखिए आरुष, होता क्या है बाबू कि पचास हजार और पचास हजार, इधर पचास हजार टोटल होगा डेटर्स का आरुष, और दस हजार पांच सौ इधर रहा होगा। तो आरुष रियल लाइफ में क्या हुआ होगा कि हम लोग का जो बैलेंस होगा ना, हम लोग रियल लाइफ में क्या करते हैं, पचास हजार टोटल इधर भी कर देते हैं, पचास हजार टोटल इधर भी कर देते हैं। लेकिन रियल लाइफ में आरुष जब हम लोग बैलेंसिंग करते हैं तो क्या करते हैं, by balance carry down thirty nine five hundred, right, और फिर जो थर्टी नाइन फाइव हंड्रेड आता है वो ब्रॉट डाउन करके यहां लिखते हैं, और वो थर्टी नाइन फाइव हंड्रेड कायदे से आरुष इधर आना चाहिए था, ये होना चाहिए हाँ। बट इन्होंने मेरे को डेटर्स का दो दो बैलेंस देकर कंफ्यूज करना चाहा। बेसिकली इन्होंने ये स्टेप आरुष नहीं किया। इन लोग पचास हजार और दस पांच सौ का टोटल हम लोग को दे दिए, बोले बनाओ अब अपना। उस सिनेरियो में दो रास्ते हैं और दोनों में सही होगा। पहला रास्ता माइनस करके thirty nine five hundred debit balance आया, पचास हजार की जगह थर्टी नाइन फाइव हंड्रेड लिख दो, ये सही होगा। पर हम लोग को ऐसा करना है क्या? नहीं, हम लोग वैसा नहीं करेंगे। ऐसा एक मेथड होता है Trial Balance का जिसको बोलते हैं बैलेंस मेथड, पर हम लोग को वो सब बैलेंस मेथड बैलेंस मेथड में नहीं जाने का दरकार है, हम लोग ऐसे का ऐसे लिख देंगे। लेकिन फिर वो क्रेडिट साइड का जो फिगर है, देखिए सी आर दस हजार पांच सौ, वो हम लोग को बकायदा इधर लगा देना है।
सेम टाइम पे। क्लियर है? यस सर, कर लीजिए copy. Dear Samriddh, is that clear? Very good. अब आप लोग फ्रेंड्स देखिए, अब आप लोग फ्रेंड्स देखिए, क्रेडिटर्स के बगल में, एवरीवन क्रेडिटर्स के बगल में देखिए क्या लिखा है, डीआर। मैं आपको समझाया इसीलिए आज सम शुरू करने से पहले, ब्रैकेट में डीआर लिखा है, ज्यादा बुद्धि मत लगाओ, डेबिट में डाल दो 20,600, खत्म। आगे बढ़ते हैं बस। फिर नेक्स्ट सवाल मेरे पास आया था जिसका मैं अब जवाब दूंगा, opening stock. Everybody pay attention. अच्छा एक चीज मैं मेंटेन करता हूं, आप लोग भी करना क्वेश्चन पेपर में, जैसे किसी चीज की पोस्टिंग कर देना, ट्राई करना उसको हल्का सा साइड में काट दे। इससे क्या होता है ना कि हम लोग का अटेंशन दोबारा वो नहीं लेता है, क्योंकि मैंने इसको पोस्ट कर दिया है तो अब इससे मेरा कोई काम नहीं है, वास्ता नहीं है। ओपनिंग स्टॉक, ओपनिंग स्टॉक है आपका 25,000। नेक्स्ट है अपने लोग का ओपनिंग स्टॉक 25,000। एवरीबडी नेक्स्ट है हमारा ओपनिंग स्टॉक 25,000। सर इसका क्या मतलब है ओपनिंग स्टॉक 25,000 का? हुआ ये, मान लीजिए मेरी चिप्स की कंपनी है, हो सकता है इक-, 31 मार्च को ही, यानी last day of the last year ही मैंने ना कुछ आलू मंगवाया और आज मैं आ गया 1 अप्रैल को, तो 31 मार्च को तो मेरे पास आलू बच गया था, वो हो गया क्लोजिंग स्टॉक, साल के एंड में जो स्टॉक बच गया। लेकिन अब पहले तो मैं उसको यूज करूंगा इस साल, लास्ट ईयर का जो क्लोजिंग स्टॉक है इस साल का वो ओपनिंग स्टॉक है। सिंपल भाषा में ये एक असेट है, ब्रॉट डाउन होता है, वैसे ही closing stock carry down balance है और opening stock brought down balance है। Closing stock carry down balance है फ्रेंड्स 31 मार्च का, और उसी को 1 अप्रैल को हम लोग ओपनिंग स्टॉक बोलते हैं। हाँ, एसेट है और डेबिट होगा। Thank you very much. 25,000। मैं इसीलिए बोल रहा था जब आप लोग पूछ रहे थे ना क्वेश्चन लिखते टाइम इसका क्या होगा उसका क्या होगा, मैं इसीलिए बोला कि हर आइटम को एनालाइज करेंगे, रिलैक्स करिए। फिर इसके बाद फ्रेंड्स देखिए कैपिटल और इंसानियत देखिए दुनिया में कितना है। बगल में वो लोग सीआर लिख भी दिया है, नहीं भी लिखता तो हम कैपिटल कहाँ डालता, क्रेडिट में ही डालता। सर कहाँ डालते हैं, क्रेडिट में ही डालते हैं, 1 लाख। और, और जो जगह नहीं पोस्ट कर रहे हैं ना उसको काट दीजिए, है ना। 1 लाख कैपिटल 1 लाख हो गया। मूविंग ऑन एवरीवन, नेक्स्ट जी बिल्कुल ठीक है। फर्नीचर, फर्नीचर और बिल्डिंग असेट है, कम ऑन, फर्नीचर और बिल्डिंग असेट है। ये लोग डीआर नहीं भी लिखता तो हम किधर लिखा होता, डेबिट में ही लिखा होता। 4200 और six, 6800, furniture 4200, Building 6800, 6800। Next है मोटर लॉरी 2500, बीस हजार, बीस हजार पांच सौ है ना मोटर लॉरी, क्योंकि ये है तो असेट ही ना अथर्व सर, ये है तो असेट ही ना सर। अथर्व आप बताइए सेल्स आपके हिसाब से कहां जाना चाहिए अथर्व, और क्यों सेल्स क्यों? भाई तुम सेल किया तुम्हारे ऑर्गेनाइजेशन में अथर्व, तुमने कोई माल बेचा तो अथर्व सेल क्या होगा बाबू, इनकम हुआ ना तुम्हारे ऑर्गेनाइजेशन का, पैसा आया अथर्व, सेल से पैसा आता है, सेल्स इनकम है अथर्व, सेल्स इनकम है, सेल्स और इनकम बाबू किस तरफ आता है? Very good Atharva. Sales आप लोग लिखेंगे सबको ही 1,20,000। अमन परचेजेस किस तरफ आएगा और क्यों? हाँ yes, purchases is an expense and expense किस तरफ आता है सर? डेबिट साइड आता है। परचेज तो एक एक्सपेंस है ना सर, और एक्सपेंस एवरीबॉडी सब जानता है कहाँ आता है, डेबिट साइड में। तो सर आप ये बोलने वाले हैं परचेज जो है आपका 80,000 है। हाँ लिख लो परचेजेस अकाउंट, ये सब में एसी लगा दो ना यार, क्या फर्क पड़ता है, ये लो ना एसी लगा दो, लिख दो, क्योंकि एग्जामिनर को नंबर काटने का जगह क्यों दे, कायदे से मार्क्स नहीं काटना चाहिए, क्या मालूम किसका कब का दुश्मनी रहे अपने से, तो अपने एसी लिख देंगे। नहीं तो तुम तो बच्चा भी खराब है ना। हाँ तो तुम ठीक है, तो वो एसी लिखने का कटा क्या, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं है, अभी ध्यान दीजिए आप, अभी क्लियर है ना सर बात यहां तक? परचेजेस अकाउंट फ्रेंड्स ध्यान दीजिए, सेल्स रिटर्न 2000 है। अब देखिए सेल्स था क्रेडिट में सर, सेल्स था, सेल्स रिटर्न इसका ठीक उल्टा है तो डेबिट में sales return 2000, very good. Sales return account 2000, ठीक है। डिस्काउंट देखिए ब्रैकेट में सीआर है मतलब डिस्काउंट रिसीव्ड है 1500, ठीक है। तो हमको क्या करना है, डिस्काउंट सीआर 1500, डिस्काउंट सीआर यानी कि क्रेडिट साइड में 1500। बच्चा बोलता है सर डेबिट में भी एक डिस्काउंट है, ये देखिए 500, मतलब 1500 का डिस्काउंट मैंने लिया और 500 का डिस्काउंट मैंने दिया, डीआर मतलब एक्सपेंस, तो यानी कि 500 का हमने डिस्काउंट दिया, ये रहा 500, क्या फर्क पड़ता है? ऑनलाइन वालों I hope I am making complete sense of the matter,
Yes sir.
right sir.
एवरीबॉडी स्टेशनरी एक तरीके का एक्सपेंस है, छोटा मोटा खर्चा है ना, पेन पेंसिल किताब कॉपी ये सब कुछ लाया होगा तो स्टेशनरी 2400 होगा, 2400, 2400। एक मिनट एवरीवन, चलिए आगे बढ़ते हैं। स्टेशनरी हो गया, स्टेशनरी के बाद एवरीवन आपका आएगा परचेज रिटर्न। देखिए परचेज डेबिट में आता है तो परचेज रिटर्न क्रेडिट में आएगा। वेरी गुड, पच्चीस सौ, पच्चीस सौ। ऑनलाइन वालों is that correct and clear everyone? यहाँ तक अभी तक जो बातें हुई है
Yes sir.
Yes sir.
लिख दे रहा ना अभी, कोई दिक्कत नहीं है। एक एक करके प्लीज। टाइपराइटर एक तरीके का असेट है एवरीवन, टाइपराइटर प्रिंटर एक असेट है, और असेट किधर आता है सर? डेबिट में आता है। किधर आता है असेट? डेबिट। ये देखिए मैंने लिखवाया था शुरू में आप लोगों को, चेक कीजिए आप लोग अपने नोट्स में लिखा है असेट और एक्सपेंस डेबिट में आता है। टाइपराइटर 5200 डेबिट में आएगा। अच्छा अमन, चीज और है, यू इंश्योर जो मैंने कम्युनिकेशन इन कमर्शियल ऑर्गेनाइजेशन और जनरल एडमिनिस्ट्रेशन का नोट्स क्लास में लिखवाया था ना आप लोग को, यू मेक श्योर आपके पास भी लिखा है समृद्ध वो वाला notes, commercial organisation, communication in commercial organisation और जनरल एडमिनिस्ट्रेशन वाला, बिजनेस वाला, इसका आप लोग ग्रुप में आज पीडीएफ डालेंगे। कब? ग्रुप में आज, ठीक है ना, विदाउट फेल। नहीं नहीं, आई नो दिस, इस आई नो दिस, नहीं ठीक है, इसमें कृतिका को हम बोल देता है। कृतिका ऑनलाइन सुन रहे हो ना आप? कृतिका एक काम करना, यहाँ पर सब मेरे को कोई भी काम का नहीं दिख रहा है, आप एक काम करिएगा, जो है ये वाला कम्युनिकेशन इन कमर्शियल ऑर्गेनाइजेशन का नोट्स और बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन वाला नोट्स एक बार भेज दीजिएगा, है ना, जनरल एडमिनिस्ट्रेशन वाला, ठीक है। भेजा हुआ है तो रीशेयर कर दीजिएगा, ठीक है ना, थैंक यू। आज ही ट्राई कीजिएगा अगर आप अवेलेबल रहे तो। टाइपराइटर 8200, चलिए टाइपराइटर हो गया 8200। Moving on everyone, friends, miscellaneous expenses, चलिए इसका स्पेलिंग भी लिख दे रहे हैं। मिसलेनियस मतलब चाय पानी पिया होगा, बड़ा पाव खाया होगा, वैसा कोई छोटा मोटा खर्चा, हाँ हाँ, चुटपुट खर्चा, करेक्ट, मिसलेनियस एक्सपेंसेस। ये आपका 1500 हो गया सर डेबिट साइड में आप लोगों का, राइट सर।
फिर आप लोग आइए देखिए, आप लोग ड्राइंग्स, ड्राइंग्स क्रेडिट में आएगा, क्रेडिट में आएगा कि डेबिट में आएगा? डेबिट में, वेरी गुड। ड्राइंग्स आएगा डेबिट में, C for capital credit, D for drawing. अरे क्योंकि ड्राइंग्स क्या है, उल्टा ही है। वेरी गुड, ड्राइंग्स डेबिट में आएगा, वेरी गुड। अथर्व, आरुष सब सही बोला आपने। अमन, ड्राइंग्स डेबिट में आएगा, कितना है अरे बाबा, पांच हजार, पांच हजार आ गया। और फाइनली बैड डेट एक एक्सपेंस है, एंड समृद्ध एक्सपेंस कहाँ आता है, डेबिट में, तो बैड डेट फाइव हंड्रेड हो गया। ऋषभ बात समझ आ रहा है आपके, नहीं समझ आ रहा है डियर?
यस सर, आ रहा है।
Okay very good, very good Krishav. Next आप लोगों का चैरिटी, चैरिटी कितना अमाउंट है सर? फाइव हंड्रेड। एक्सपेंस है ना, तो डेबिट ही होगा ना, और क्या। फिर पोस्टेज भी खर्चा है, कुछ चिट्ठी विट्ठी लिखा होगा दो सौ, और सैलरी पांच हजार, ये भी खर्चा है। पोस्टेज दो सौ, पोस्टेज दो सौ, सैलरीज पांच हजार, पांच हजार खर्चा है डेबिट, ठीक है। फिर आप लोग देखिए रेंट और कैश दोनों डेबिट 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 लिखा है, तो रेंट में पांच हजार लिख दो डेबिट, रेंट है पांच हजार ना, कितना था पांच हजार, थैंक यू। अच्छा देखिए इधर देखिए एक इंटरेस्टिंग चीज, रेंट क्रेडिट, हाँ तो एक रेंट पे किया और एक रेंट रिसीव किया, पांच हजार का रेंट लगा और डेढ़ हजार का रेंट मिला, क्या फर्क पड़ता है। तो पांच हजार गया और पंद्रह सौ आया, क्योंकि ब्रैकेट में सीआर लिखा हुआ है, चेक कर लीजिए रेंट के, चेक कर लीजिए। ये एवरीबडी इतना तक लिखना है आप लोगों को, पहले तो इतना लिख लीजिए, जिसका नहीं लिखा हुआ मैं थोड़ा स्लो डाउन कर गया। नाउ मूविंग ऑन, ये रेंट हो गया, कैश है twenty eight five hundred debit, cash है ट्वेंटी एट फाइव हंड्रेड डेबिट, और इधर पे क्रेडिट में कितना है ट्वेंटी थाउजेंड, ट्वेंटी थाउजेंड कैश हो गया, क्रेडिट हो गया ट्वेंटी थाउजेंड, क्लियर है, right sir. Now moving on, bank आपका डेबिट साइड में आएगा ट्वेंटी टू फाइव हंड्रेड, बैंक आएगा ट्वेंटी टू फाइव हंड्रेड, बैंक आएगा आप लोग का डेबिट साइड में ट्वेंटी टू फाइव हंड्रेड, एक मिनट सर, और क्रेडिट में फाइव सिक्स डबल जीरो है ना, फाइव सिक्स डबल जीरो क्रेडिट लिखा है तो मतलब don't ask the question further, आगे कर दो सॉल्व, नहीं क्या।
Vidhi, is that clear? Riddhima, is that clear? Come on. Okay, fantastic. Hold on friends. Friends, loans credit मतलब लोन लिया, लोन लिया, लोन लिया, बोलो बोलो लोन लिया, 57,500 तो क्रेडिट होगा। अरे एक बात बताओ, हाँ सर क्या पूछ रहे हो, क्या बोले सर? कैश का क्या हुआ? कैश तो लिखा है ना यहाँ पे, अभी ठीक है, अभी बात करते हैं। ये एक क्वेश्चन आ रहा था, देखिए लोन मैंने लिया है, अरे भाई अगर मैंने लोन लिया है तो इंटरेस्ट तो मैंने को देना पड़ेगा ना। अगर मैंने कोई लोन लिया है तो मेरे को इंटरेस्ट मिलेगा कि देना पड़ेगा? हाँ तो इंटरेस्ट ऑन लोन, दोस्त लोग पूछ रहे थे कि डीआरसीआर नहीं लिखा कैसे पता लगेगा? तो भाई प्रीवियस क्वेश्चन में लोन अगर तुमने लिया है तो इंटरेस्ट तो तुम्हें देना पड़ेगा ना। ओ लॉजिक, तो ये 7500 डेबिट में आएगा, एक्सपेंस है। इंटरेस्ट ऑन लोन 7500 डेबिट में आएगा। रुक जाइए, एक एक करके, don't get ahead. Interest on loan गया। अच्छा तो लोन लेने का मतलब है क्रेडिट, तो इसके ऊपर खर्चा देना पड़ेगा आप लोगों को। इंटरेस्ट ऑन लोन 7500 ये हो गया। कन्वेयंस आपका 300 हो गया। अरे ट्रेवलिंग चार्ज, ट्रांसपोर्ट का खर्चा, कन्वेयंस। फिर है कमीशन आपने पे किया, ये पोस्ट हो गया क्या? कमीशन नहीं हुआ है, ओके। 2000 क्या, राइट। तो फ्रेंड्स आर टेलिंग कि कमीशन डेबिट है सर 2000 का, तो सो बीट। फर्नीचर क्रेडिट है 10,000 का। फर्नीचर ऊपर में है, देखिए देखिए देखिए, फर्नीचर ऊपर में है ना, तो 10,000 से क्रेडिट कर दो, है ना। फर्नीचर डेबिट था, यहाँ पे सीआर लिखा तो हमने क्रेडिट कर दिया। मतलब हो सकता है कि 10,000 का फर्नीचर मैंने वापस किया हो बाद में, कुछ ऐसा हुआ होगा, तो हमने 10,000 जो नहीं लिखा था वो फर्नीचर के बगल में सीआर में लिख दिया। और देखते हैं, बाद में एंड में दे दिया कीजिए, नहीं देंगे तो कोई नंबर उसके लिए कटता नहीं है, जस्ट देखने के लिए। बैंक और कैश तो मेरे को याद है हमने पोस्ट कर रखा है। अब फ्रेंड्स आपको करना क्या है, ये इस, ये चीज मैं नहीं सिखाने वाला, आपको डेबिट और क्रेडिट का टोटल करना है।
कितना आया? I don't think you are correct because ये पॉसिबल नहीं लग रहा मेरे को। सिक्स लाख वाला फिगर में जाएगा ही नहीं ना। देखो मैं अंदाज बताता हूं क्यों, क्योंकि समृद्ध देखिए ये लगभग सत्तर के करीब है, है ना, ये हाँ, मैं वही बोल रहा हूँ, ये सत्तर के करीब है, ये नाइन्टी के करीब है लगभग, राइट है, ये लगभग एक लाख हो गया, तो लगभग दो लाख को हम लोग टच कर दिए। यहाँ समृद्ध आप देखिए हम लोग तीन लाख के, ये सबको जोड़ के हम लोग शायद तीन लाख के करीब पहुंच रहे हैं, तो छह लाख तक आप कैसे चले गए? क्या जोड़ दिया ऐसा, अमाउंट ही ज्यादा लिखे हो। अब ऐड करिए ठीक से एवरीबडी, अगर ऐड कीजिएगा दोनों तरफ का जो टोटल है आपका आएगा three eighty eight seven hundred. कितना आएगा? Three eighty eight seven hundred. और क्योंकि दोनों तरफ का टोटल हमारा सेम है, देखिए एडिशन मैं नहीं सिखाऊंगा, कम ऑन यार, अगर आप ऐड करोगे टोटल सेम आएगा, अगर Trial Balance सही बनाए हो तो ये हंड्रेड परसेंट तय है। Is that clear everyone? Yes sir, that is clear sir, that is clear sir. तो आपके जो बुक में बैक क्वेश्चन है ना, सीबी गुप्ता वाली बुक के अंदर, उसका Trial Balance का पहला क्वेश्चन आप लोगों का जो है वो होमवर्क क्वेश्चन है, जो सभी से मेरे को आज पेज नंबर भी बिल्कुल बता देते हैं, लिख देते हैं ना सारा बात। अच्छा, और एक बात याद रखिएगा, इस मेथड को, Trial Balance को जो मैं बताया ना आपको बना के, इसको हम लोग बोलते हैं you know totals method. क्या बोलते हैं? Totals method. जस्ट अगर कोई पूछ ले कि क्या मेथड का नाम है, कोई उसमें विशेष टेंशन लेने वाला बात नहीं है, टोटल्स मेथड बोलते हैं। ये क्वेश्चन है आप लोगों का पेज नंबर 224 में जो मेरे पास बुक रखी हुई है, मिस्टर एस विरिक करके है, इसका Trial Balance बनाना है आप लोग को। बहुत ही छोटा क्वेश्चन है, मिस्टर एस विरिक, ठीक है। That is it, that is the homework. Thank you very much for the day. Hopefully trial balance clear है। मैं बोला था ना जर्नल एक बार आप लोग का हो गया ना, फिर सब एक एक क्लास का। श्योर श्योर, ये ले लीजिए ना यहाँ से, तो भेज देना ग्रुप में फोटो इसका।